नमस्कार, मैं हूँ प्रवीण और आप सभी का स्वागत है NewsClick के शो daily राउंडअप में। सबसे पहले नजर डालते हैं आज की सुर्खियों पर। कन्हैया जिग्नेश की एंट्री का कांग्रेस पर क्या पड़ेगा प्रभाव? वैक्सीन को मान्यता देने में हो रही उलझन से वैश्विक हवाई यात्रा पर पड़ रहा है असर। SARS-CoV-2 के करीबी वायरस लॉस में पाए गए। और आखिर में हम बात करेंगे corona update की। देश में 24 घंटों में तेईस नए मामले, 311 मरीजों की मौत। पिछले एक हफ्ते में कांग्रेस पार्टी में कई बदलाव देखने को मिले हैं। पहले कैप्टन अमरिंदर सिंह का इस्तीफा, उसके बाद एक दलित मुख्यमंत्री चरणजीत सिंह चन्नी का आना और अब पार्टी अध्यक्ष नवजोत सिंह के इस्तीफे के साथ ही छात्र नेता कन्हैया कुमार और दलित नेता जिग्नेश मेवानी का कांग्रेस में शामिल होना। कई बदलाव, कई उतार चढ़ाव से गुजर रही देश की सबसे बड़ी पार्टी के लिए आगे का सफर कैसा होगा, इस पर बात कर रहे हैं वरिष्ठ पत्रकार urmilesh जी। आइए उन्हें सुनते हैं।
ऐन मौके पर जबकि कांग्रेस एक नई छलांगे लगा रही थी और नए पार्टी में पार्टी में नए नेता आ रहे थे, उसी दिन sidhu साहब ने प्रदेश कांग्रेस पद से इस्तीफा दे दिया। अब ये आश्चर्यजनक है। बहुत सारे लोग कहते हैं कि वो ऐसा काम पहले भी करते रहे हैं। अचानक एक बार इंग्लैंड से वो क्रिकेटर के रूप में चले आए थे टीम को बताए बगैर। और क्यों? क्योंकि उनको उस समय के जो कैप्टन थे क्रिकेट टीम के, उनका ये फैसला बहुत नागवार गुजरा कि उनको ओपनिंग में उतारा नहीं गया था पहले टेस्ट में, दूसरे टेस्ट में उतारा जाता, तीसरे टेस्ट में उतारा जाता, लेकिन वो इसी बात से नाराज हो गए। तो बड़े सेंटिमेंटल आदमी हैं ऐसा समझा जाता है। हालाँकि वो ये कहते हैं अब कि नहीं, मैं सेंटिमेंटल नहीं हूँ, क्योंकि उन पर पूरे देश में, पंजाबी नहीं पूरे देश में उनके बारे में अब कहा जाने लगा है कि sidhu के बारे में अमरिंदर सिंह की और जो ओपिनियन थी वो तो बिल्कुल सही नहीं है। खासकर उनका, उनको अनपैट्रियाटिक बताना, उनको देश विरोधी बताना, उनको पाकिस्तान के प्रधानमंत्री और वहां के सेनापति से उनका गले लगना या उनसे मिल, मिलना जुलना, इसको नजीर बनाकर बताना कि वो तो पाकिस्तान समर्थक है, ये सब फालतू बातें हैं। और मैं नहीं समझता कि किसी भी बड़े नेता को, जो खासकर किसी राज्य का मुख्यमंत्री रहा हो, भारत के किसी भी नागरिक पर और खासकर जिम्मेदार नागरिक पर इस तरह के आरोप नहीं लगाना चाहिए। अमरिंदर सिंह को नहीं भूलना चाहिए कि वो भारतीय जनता पार्टी जैसी देशभक्ति की सबसे बड़ी ठेकेदार पार्टी के बहुत दिनों तक सांसद रहे हैं और पता नहीं अभी अमरिंदर सिंह का भाजपा से क्या रिश्ता जुड़ने वाला है, नोबडी नोज। और आजकल तो उनके नेताओं से उनके संवाद की भी खबरें आ रही हैं। तो मेरा यह कहना है कि अमरिंदर सिंह जी ने और जो आरोप लगाए उन पर देशभक्ति संबंधी, वो तो गलत हैं, लेकिन उनका एक आरोप आज के दौर में सही साबित हो रहा है कि वो स्थिर दिमाग के आदमी नहीं है। वो कब क्या करेंगे कोई ठिकाना नहीं। और दोस्तों, इसकी वजह है, इसकी वजह है कि वो मूलतः राजनीतिक व्यक्ति नहीं है। और ये जो कांग्रेस का संकट है कि वो जब कभी कोई चमकदार आदमी देखती है हाल के दिनों में, तो उसको फौरन लोकती है। लोकना मतलब उसको उठा लेना, उसको अपने एकदम कंधे पर ले लेना। ये काम बीजेपी भी करती रही है, खूब करती रही है, सिनेमा के लोगों को, खेल के लोगों को, तरह तरह के लोगों को, यहाँ तक कि मीडिया के लोगों को भी। वो जैसे ही देखा कि कोई अचानक चमकदार आदमी है, उसको तुरंत एक जमाने में ले लिया करती थी पार्टी, अटल बिहारी वाजपेयी और आडवाणी के जमाने में, अभी भी लेती है। लेकिन वहाँ पर आरएसएस है, वहाँ पर बीजेपी है। कांग्रेस के पास कोई ऐसा संगठन नहीं है जो कांग्रेस नाम की पार्टी को एक तरह से डायरेक्ट करता हो आइडियोलॉजिकली। बीजेपी हिंदुत्व की पार्टी है, उसको हिंदू राष्ट्र का सपना देखने वाला आरएसएस हर मौके पर डायरेक्ट करता है। जैसे ही कोई बड़ा मसला आता है वो डायरेक्ट करता है कि किसको कहाँ तक जाने देना है। अगर इस्तेमाल करना है किसी बड़े आदमी को, ले आओ पार्टी में, लेकिन उसको उतनी हैसियत में रखो जितनी जरूरत है। लेकिन कांग्रेस पार्टी ये सब कुछ भूल जाती है, क्योंकि वो तो कहती है कि वो एक मास पार्टी है और मास पार्टी की अपनी कोई न्यूक्लियस नहीं है, और अब तो ऐसा लगता है कि उसकी कोई विचारधारा ही नहीं है। तो कांग्रेस के सामने सबसे बड़ा जो संकट है वो मुझे लगता है कि इस बात का नहीं है कि उसके पास नेताओं की कमी है। मैं कांग्रेस पार्टी के ऐसे अनेक नेताओं को जानता हूँ, और कश्मीर से कन्याकुमारी तक, जो खासे समझदार हैं, बहुत अनुभवी हैं जीवन में, राजनीति में, लेकिन उनके पास काम नहीं है, क्योंकि उनसे काम लिया नहीं जा रहा है। तो नेताओं और कार्यकर्ताओं की कांग्रेस की आज भी कमी नहीं है, असल में उसके पास विचार की कमी है।
अब जब वैश्विक स्तर पर कोविड-19 की स्थिति धीरे-धीरे नियंत्रण में आती लग रही है, तब अंतर्राष्ट्रीय हवाई परिवहन को धीरे-धीरे खोला जा रहा है। खासकर उन देशों में हवाई बाजार तेजी से खुल रहा है जहाँ बड़े स्तर पर टीकाकरण का अभियान चलाया गया था। हवाई यात्राओं की बढ़ती मांग से बड़े स्तर का टीकाकरण कराने वाले इन देशों से सबसे घनी आबादी वाले जैसे यूके, ब्रिटेन या भारत और उत्तरी अमेरिका व कुछ यूरोपीय देशों में चलने वाली उड़ानों पर दबाव बढ़ गया है। सबसे कम टीकाकृत देश अफ्रीका और लैटिन अमेरिका में है, जहाँ हवाई उड़ानों पर अब भी महामारी का प्रभाव पड़ रहा है। कुछ पूर्वी और दक्षिण पूर्वी एशियाई देश, ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड द्वारा भी अंतर्राष्ट्रीय सेवा को पूरी तरह खोला जाना बाकी है। यह बताता है कि जब तक कोरोना वायरस वेरिएंट्स का प्रसार रुक नहीं जाता, तब तक लोगों की आवाजाही बाधित रहेगी। महामारी में चलने वाली बबल फ्लाइट, जो पिछले 4-5 महीने से भारत में चल रही है, भारी दबाव महसूस कर रही है। एयर बबल दो देशों के बीच एक तत्कालीन प्रबंधन है, जिसका मकसद अंतर्राष्ट्रीय हवाई सेवा बंद होने की स्थिति में व्यावसायिक यात्री सेवा को दोबारा चालू करना था। दोनों देशों की एयरलाइंस को इस सेवा के तहत बराबर फायदे ही मिलते रहे हैं।
SARS-CoV-2 जो कोविड-19 महामारी के लिए जिम्मेदार वायरस है, उसकी उत्पत्ति पर लंबे समय से बहस चल रही है। जंगली नस्लों में कोरोना वायरस जो महामारी पैथोजन के साथ जेनेटिक समानता रखते हैं, वह इस वायरस की उत्पत्ति की तरफ भी इशारा करते हैं। वैज्ञानिकों और शोधकर्ताओं ने प्रकृति में ऐसे कोरोना वायरस को खोजने का काम किया है। वैज्ञानिकों ने लाओस में तीन वायरस खोजे हैं जो अब तक मिली किसी भी अन्य वायरस के मुकाबले SARS-CoV-2 के अधिक करीबी है। Pre print server research square में प्रकाशित एक रिपोर्ट के अनुसार नए पाए गए वायरस से प्राप्त जेनेटिक जानकारी से पता चलता है कि उनके जीनोम का हिस्सा इस दावे को मजबूत कर सकता है कि महामारी की उत्पत्ति प्राकृतिक यानी नेचुरल ही थी। साथ ही ये इस चिंता को भी बढ़ाता है कि प्रकृति में कई कोरोना वायरस मौजूद हैं और आगे चलकर भी यह मनुष्यों को संक्रमित कर सकते हैं। पेरिस के पाश्चर इंस्टीट्यूट के एक वायरोलॉजिस्ट मार्क एलियट ने लाओस में सहयोगियों के साथ उत्तरी लाओस की गुफाओं से 645 चमगादड़ों की लार, मल और मूत्र के नमूने इकट्ठा किए। इसके अलावा घोड़े की नाल की तीन प्रजातियां बुनाल 52, बुनाल 103 और बुनाल 262, 236 में ऐसे वायरस पाए गए जो SARS-CoV-2 से पंचानवे प्रतिशत से ज़्यादा मिलते जुलते हैं। महाराष्ट्र में हुए एक सर्वे में महामारी के दौर की घिनौनी हकीकत का खुलासा हुआ है। महाराष्ट्र के जन आरोग्य अभियान के दौरान किए गए सर्वे में बताया गया कि 75% कोविड मरीजों को ओवरचार्ज किया गया था, यानी उनसे जरूरत से ज्यादा पैसे लिए गए थे। इस सर्वे में यह भी बताया गया है कि इन मरीजों में से आधे मरीजों की मौत हो गई थी। अब बात कर लेते हैं कोविड के आंकड़ों की। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज गुरुवार यानी 30 सितंबर को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में 24 घंटों में कोरोना के तेईस हजार पाँच सौ उनतीस नए मामले दर्ज किए गए। इसके अलावा कोरोना से दूसरे दिन भी 300 से ज्यादा यानी 311 मरीजों की मौत हुई है। साथ ही इसी बीच देश भर में कोरोना से पीड़ित अट्ठाईस हजार से ज्यादा मरीजों को ठीक किया गया और एक्टिव मामलों में 5,500 मामले कम हुए हैं। देश में कोरोना संक्रमण के मामलों की संख्या बढ़कर करीब तीन करोड़ सैंतीस लाख हो गई है, जिनमें से अब तक करीब चार लाख अड़तालीस हजार लोगों की मौत हो चुकी है। देश में कोरोना से पीड़ित लगभग संतानवे फीसदी मरीजों को ठीक किया जा चुका है और एक्टिव मामलों की संख्या घटकर एक फीसदी से कम हो गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ताज़ा जानकारी के अनुसार देश में कोरोना वैक्सीन की अब तक 28 करोड़ से ज्यादा डोज दी जा चुकी है, जिनमें से करीब पैंसठ लाख चौंतीस हजार वैक्सीन की डोज पिछले 24 घंटों में दी गई है। आज के daily राउंडअप में बस इतना ही। न्यूज़क्लिक के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही देश और दुनिया के अन्य खबरों के लिए हमारी हिंदी और इंग्लिश वेबसाइट भी जरूर देखें। फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पर हमें फॉलो करें। न्यूज़क्लिक देखने के लिए शुक्रिया।